india में बढ़ते पॉल्यूशन की वजह से गवर्नमेंट ईवी को बहुत ज्यादा प्रमोट करती है। की वजह से ये एक ट्रेंड या फिर कह लो हाइप टाइप क्रिएट हो गई है, जिसमें लोग डीजल और पेट्रोल को छोड़ के ईवी की तरफ जा रहे हैं, जो कि एक अच्छी चीज भी है। बस इसी आईबीसी ट्रेंड को देखते हुए बहुत सारी कार ब्रांड ऐसे भी हैं जो कि आज के टाइम में india के अंदर एंट्री लेना चाहते हैं, जो कि है Tesla, VinFast, BYD, XIAOMI, REVION और भी बहुत सारी कार ब्रांड, जिनमें से एक नाम है Tesla, जो कि काफी ज्यादा जोर लगा रहा है भाई india के अंदर एंट्री लेने के लिए, क्योंकि एट द एंड यार india एक थर्ड लार्जेस्ट Automative मार्केट है और कोई कंपनी इतनी बड़ी मार्केट को छोड़ना नहीं चाहती। बट सवाल यह है कि अगर इतनी इंपॉर्टेंट है इंडियन Automative मार्केट तो अब तक ये कंपनीज आ क्यों नहीं रही हैं। यहां तक कि रेफरेंस के लिए बताऊं तो हमारी पड़ोसी कंट्री नेपाल तक में ये गाड़ी अवेलेबल है, बट india के अंदर कोई अता पता नहीं। तो भाई आखिर Tesla के पास ऐसी कौन कौन सी दिक्कतें आ रही हैं कि वो india के अंदर एंटर ही नहीं हो पा रही है, और अगर कल के दिन एंटर होती भी है तो क्या क्या प्राइस पॉइंट में हमको गाड़ियां देखने के लिए मिलेंगी और कौन कौन सी गाड़ियां देखने के लिए मिलेंगी। सारे सवालों का जवाब मिलने वाला है आपको इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो को लास्ट तक देखना बिना स्किप करे, और ऐसी मस्त मस्त वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक। तो वही देखो, इन सभी कंपनियों का india के अंदर नहीं होने का सिर्फ एक ही मात्र रीजन है, क्योंकि ये सारी कंपनीज चाहती हैं सीबीयू रूट के थ्रू अपनी गाड़ियों को सेल करना। यानी कि जिसको नहीं पता सीबीयू क्या होता है, कंप्लीटली बिल्डअप यूनिट्स, जिसमें गाड़ियां पूरी बनी बनाई आती हैं, उनको india में इंपोर्ट करा जाता है और इंपोर्ट करने के बाद उनको सेल करा जाता है। ये new ev policy 2024 ये क्या है मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा, बट इससे पहले जब गाड़ियां सीबीयू रूट के थ्रू आती थी, इंपोर्ट होती थी india के अंदर, तो उनके ऊपर 70 से 100% टैक्स लगता था। रेफरेंस के लिए अगर कोई गाड़ी बाहर 35 लाख रुपए की है तो india में इंपोर्ट करने के बाद वो पूरी 70 लाख रुपए की हो जाती है। तो बस यही कुछ रीजंस थे जिनकी वजह से ये गाड़ियां india के अंदर नहीं है, और अगर कोई लेकर भी आना चाहता है तो उसको बहुत ज्यादा कॉस्टली पड़ती हैं। बट अभी रिसेंटली हमारे india की ईवी पॉलिसीज चेंज हुई हैं, जिसका जो मेन पॉइंट है वो ये है कि 70 से 100% जो इंपोर्ट टैक्स पहले के टाइम में लगा करता था, अब उसको घटाकर सीधा ही 15% कर दिया गया है। बट ये ऐसे ही हवा में 15% नहीं कर दिया गया है, इसके अंदर भी बहुत सारी कंडीशंस है, आओ समझते हैं। तो भाई अगर कोई भी कंपनी सीबीयू रूट के थ्रू अपनी गाड़ियां इंपोर्ट करती है और india के अंदर सेल करती है तो उनको 3 साल के अंदर अंदर मिनिमम 500 मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट करनी होगी, जो कि इंडियन करेंसी में बनते हैं 4150 करोड़ रुपए। खाली यही नहीं, इसी के साथ साथ 25% सामान या स्पेयर पार्ट्स उनको इंडियन लोकल मैन्युफैक्चरर्स से ही खरीदने पड़ेंगे, जिसको आगे जाके 5 साल के अंदर अंदर 50% तक करना होगा। और ऐसा नहीं है कि कोई भी ब्रांड कितनी भी गाड़ियां इंपोर्ट कर सकता है, ये साल के अंदर लिमिट रहेगी 8000 यूनिट्स पर ईयर। आपको बता दूं ये वाली पॉलिसी उन्हीं गाड़ियों पे एप्लीकेबल रहेगी जिनका प्राइस 35,000 US डॉलर से ज्यादा हो, यानी कि इंडियन करेंसी में 32 लाख रुपए से ज्यादा होना चाहिए। इसी के साथ साथ ये पॉलिसी खाली 5 साल के लिए वैलिड है, 5 साल के अंदर अंदर ये कंडीशंस उनको माननी पड़ेंगी। अब बहुत लोगों के मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि भाई इन सब चेंजेस को कराई क्यों गया, तो इसका सिंपल सा एक आंसर है 2070 तक नेट जीरो एमिशन को अचीव करना। मेरे साथ साथ और भी बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि भाई जो नए वाले पॉलिसी में चेंजेस हुए हैं ये मेनली Tesla के लिए करे गए हैं। ये खाली मैं ऐसे ही नहीं बोल रहा हूं, इसका बोलने के पीछे का भी एक रीजन है। जिन लोगों को नहीं पता है उनको बता दूं कि Tesla भाई एक ऐसी कंपनी है, वो जहां भी जाती है अपने पूरे इकोसिस्टम को लेके जाती है। उनके इकोसिस्टम में उनकी गाड़ियां तो ऑब्वियसली होती ही होती हैं, उसी के साथ साथ होते हैं उनके चार्जिंग स्टेशन और भी बहुत सारी फैसिलिटीज जिनको वो अगर किसी भी कंट्री में जाती है तो वहां पे स्टेब्लिश सबसे पहले करती हैं। आपको तो पता ही है हमारे इंडिया के अंदर चार्जिंग पोर्ट्स वगैरह की कितनी ज्यादा कमी है और कैसी हालत में है वो, क्या कंडीशंस है, जिसकी वजह से कई बार ऐसा भी होता है कि अगर कोई कस्टमर ईवी लेने जाता है तो इन सब बातों को ध्यान करके वो कैंसिल कर देता है प्लान। बट अगर टेस्ला इंडिया के अंदर आती है तो वो अपना इकोसिस्टम अपने साथ लेके आएगी, जिसके अंदर होंगे उनके चार्जर, जिनको वो सुपर चार्जर्स भी बोलते हैं। और आप सोच ही सकते हो जब ऐसे सुपर चार्जर्स इंडिया के अंदर इंसर्ट हो जाएंगे, इंस्टॉल हो जाएंगे, तो भाई और भी कार मैन्युफैक्चर, कार ब्रांड्स को कितना बेनिफिट मिलने वाला है। एट द एंड हमारे इंडिया को बहुत बड़ा बेनिफिट मिलने वाला है अगर टेस्ला एंट्री लेता है इंडिया के अंदर। बस यही कुछ रीजन है जिसकी वजह से हमारे देश के प्रधानमंत्री पीएम मोदी ने इनवाइट करा है elon musk को इंडिया के अंदर एक्सपेंड करने के लिए। अगर हम बात करें कि अगर टेस्ला इंडिया के अंदर आती है तो कौन कौन सी गाड़ियों के साथ आने वाली है, तो वो होने वाली है Tesla model two, Tesla model three और टेस्ला साइबर ट्रक। अभी फिलहाल के लिए तो अगर आनी होगी तो इन तीन गाड़ियों के साथ ही आएगी, जिनका प्राइस रेंज वेरी करेगा 40 से 50 लाख के आसपास। तो अगर आपके मन में कुछ ऐसे सवाल है कि इन ब्रांड्स के आने से हमारे लोकल इंडियन जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको लॉस होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि अभी का जो मेन लीडिंग कंपनी है वो है टाटा, जिसकी गाड़ियां रेंज करती हैं 15 से 20-25 लाख तक। और ये जो गाड़ियां आने वाली है इंपोर्ट होने के बाद ये अप्रॉक्स 50 लाख के आसपास ही होने वाली हैं, जो कि एक हायर प्रीमियम सेगमेंट को ही टारगेट करेंगे। तो कुल मिला के इंडिया के लिए एक विन विन सिचुएशन है, जहां पर इंडिया का भाई डेवलपमेंट भी होगा और इंडिया में कोई नुकसान भी नहीं होगा। मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ भाई अगर टेस्ला और इसकी जैसी कंपनीज और भी इंडिया के अंदर आती है। आपके क्या व्यूज है इस टॉपिक के ऊपर मेरे को कमेंट करके जरूर बताना। हम सारे के सारे कमेंट पढ़ते हैं और ऐसी मस्त मस्त वीडियोस के लिए चैनल को कर लो सब्सक्राइब और वीडियो को कर दो लाइक। मिलते हैं ऐसी किसी बड़ी सी वीडियो में, तब तक के लिए stay awesome, stay safe, bye bye.